हाय एवरीवन, तो रिसेंटली जो हमारी financeminister nirmalasitaraman जी के द्वारा जो बजट दो हज़ार चौबीस प्रेजेंट किया गया था, उस बजट में tds और tcs की जो रेटें हैं उसमें भी मेजर चेंजेस जो हैं वो किए गए हैं। अब ये चेंजेस जो है वो आपके एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से एप्लीकेबल होने वाले हैं और कुछ चेंजेस है जो कि आपके नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर जो है उससे एप्लीकेबल होंगे। तो ये tds और tcs के जो प्रोविज़न है वो एक बिजनेसमैन और एक प्रोफेशनल जो है उस पर तो एप्लीकेबल होते ही हैं। साथ ही बिजनेसमैन और प्रोफेशनल के अलावा अदर पर्सन भी होते हैं जिनकी अदर सोर्सेज से कोई इनकम होती है और वो अगर एक स्पेसिफाइड लिमिट से ज़्यादा होती है तो उस पर tds के प्रोविज़न जो है वो एप्लीकेबल होते हैं। तो यदि आप पे भी tds और tcs की प्रोविज़न एप्लीकेबल होते हैं तो उस केस में आपको इन चेंजेस के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ तीन चेंजेस है जिनके बारे में डिस्कस करूँगी। फर्स्ट चेंजेस है T D S on payment of insurance commission. तो जैसा कि हम देखते हैं कि कई सारी इंश्योरेंस कंपनी होती है जो कि अपने एल आई सी एजेंट जो है उनको कमीशन प्रोवाइड करती है। अब ये कमीशन की अमाउंट अगर एक स्पेसिफाइड लिमिट से ज़्यादा हो जाती है तो फिर उस केस में उनकी इनकम पे tds जो है वो डिडक्ट किया जाता है। अब ये tds की जो अमाउंट थी वो आपकी पहले पाँच परसेंट थी, यानी कि इस इनकम पर पाँच परसेंट से tds जो है वो डिडक्ट किया जाता था। अब बजट दो हज़ार चौबीस में गवर्नमेंट ने इसकी रेट जो है उसको रिड्यूस कर दिया है, यानी कि अब पहले जब पाँच परसेंट से tds डिडक्ट किया जाता था, अब वहाँ पे आपकी इनकम पे दो परसेंट से tds जो है वो डिडक्ट किया जाएगा। अब ये जो चेंजेस है वो आपके नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर यानी कि एक अप्रैल दो हज़ार पच्चीस से एप्लीकेबल होंगे, यानी कि आपकी इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक जो इनकम है इंश्योरेंस की उस पर आपका पाँच परसेंट से ही tds जो है वो डिडक्ट किया जाएगा। नेक्स्ट है आपका commission on sale of lottery ticket. तो जैसे कि किसी पर्सन है उसके द्वारा अगर कोई लॉटरी के टिकट है जो कि सेल किए जाते हैं और उस पर अगर उसको कोई कमीशन की इनकम रिसीव हो रही है तो उस केस में अगर उसकी इनकम पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा होती है तो उसकी इनकम पर पाँच परसेंट से tds जो है वो डिडक्ट किया जाता है। लेकिन बजट दो हज़ार चौबीस में आपकी जो ये रेट है वो चेंज हो गई है। अब आपकी इनकम जो है उस पर पाँच परसेंट की जगह टू परसेंट से tds जो है वो डिडक्ट किया जाएगा और ये रेट जो है वो आपके एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से एप्लीकेबल हो गई है, यानी कि अब एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस के बाद आपको लॉटरी के टिकट सेल करने पर अगर कोई भी Commission Income रिसीव हो रही है तो उस पर अब आपका दो परसेंट से tds जो है वो डिडक्ट किया जाएगा यदि आपकी इनकम पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा है। नेक्स्ट चेंजेस है आपका पेमेंट ऑफ कमीशन और ब्रोकरेज। तो अब मान लो यदि कोई पर्सन है जिसको इंश्योरेंस कमीशन के अलावा कोई अदर कमीशन है जो कि रिसीव हो रहा है, जैसे कि मान लो एफिलिएटिंग मार्केटिंग के थ्रू कोई कमीशन रिसीव हो रहा है या कोई स्कूल है, कॉलेज है या किसी यूनिवर्सिटी में अगर एडमिशन कराया जाता है और उसके लिए उसको कोई Commission Income रिसीव हो रही है तो उस इनकम पर उसका पाँच परसेंट से tds जो है वो डिडक्ट किया जाता था। अब एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से आपके प्रोविज़न जो है वो चेंज हो गए हैं, यानी कि एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस के बाद आपकी जो भी इनकम रिसीव होती है कमीशन की उस पर पाँच परसेंट की जगह टू परसेंट से tds जो है वो डिडक्ट किया जाएगा यदि ये इनकम पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा है। तो यदि आप पे भी tds और tcs के प्रोविज़न एप्लीकेबल होते हैं तो tds डिडक्ट करने से पहले एक बार आप इस लिमिट जो है उसको ज़रूर ध्यान में रखें। तो I hope आज की जो ये वीडियो है वो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रही होगी। वीडियो से अगर कुछ सीखने को मिला हो या किसी तरह की हेल्प हुई हो तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।